Welcome back. हमने class 12th organisation of commerce and management का Chapter 4 स्टार्ट किया है, that is Business Services. पिछले वीडियो में हमने ट्रांसपोर्टेशन का पूरा टॉपिक कवर कर लिया है। इस वीडियो में हम Warehousing का टॉपिक स्टार्ट करेंगे। So let us begin with the topic. सबसे पहले Meaning देख लेते हैं Warehousing का कि Warehousing क्या है। Warehousing refers to storage of goods and consists of all those activities which are connected with storing and preserving of goods. तो Warehousing क्या है? जहाँ पे हम गुड्स, अपना जो सामान है वो स्टोर करके रखते हैं, एक जगह पे इकट्ठा जमा करके रखते हैं। जब हम फैक्ट्री में सामान बनाते हैं तो बहुत सारा सामान बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बनता है, तो कहीं ना कहीं वो सामान को स्टोर करके सुरक्षित रखना ज़रूरी है। तो हम कहाँ पे स्टोर करके रखते हैं, जमा करके रखते हैं सामान को? वेयर हाउस में। All right, all and it's consist of all those activities which are connected with storage and preserving of goods. और ये सारी एक्टिविटीज़ वो सारे कामों को कनेक्ट करता है जो सामान को स्टोर करके रखने में और उसको प्रिजर्व करके रखने में ज़रूरी होता है। That is, हमें सिर्फ सामान को एक जगह पे स्टोर करके नहीं रखना है, इकट्ठा करके नहीं रखना है, बट उसे प्रिजर्व करके भी रखना है, सुरक्षित रखना है, सो that जो सामान है वो ख़राब ना हो, डैमेज ना हो। All right, it is a mean of storing the goods. तो ये क्या है, Warehousing क्या है? जहाँ पे हम सामान जो है उसे स्टोर करके रखते हैं, इकट्ठा करके रखते हैं। Warehousing can be defined as a group of activities connected with the storing and preserving of stored goods from the time of production till the time of consumption. तो Warehousing क्या है, हम इसे किस तरीके से डिफाइन करते हैं? ये एक ग्रुप ऑफ एक्टिविटीज़ है, यहाँ पे सिर्फ एक काम नहीं होता, यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग काम होते हैं जो कनेक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ में। मतलब यहाँ पे हम सामान जो है, गुड्स जो है, उसे स्टोर भी करके रखते हैं, उसे प्रिजर्व करके रखते हैं सो that वो ख़राब ना हो। और कब तलक, जब तलक हम, जब उसे हम प्रोड्यूस करते हैं, that is जैसे फैक्ट्री में सामान प्रोड्यूस होता है, मैन्युफैक्चर होता है, उस समय वो सामान हम वेयर हाउस में जाके रख देते हैं। That is from the time of production till the time of consumption. That is जब तक सामान कंज्यूम नहीं हो जाता, उसको कस्टमर्स डिमांड नहीं करते, तब तक वो सामान जो है फैक्ट्री से बन के वेयर हाउस में स्टोर करके रखा जाता है, जमा करके रखा जाता है। All right, next is Definition. तो Definition क्या है वेयर हाउस का, वो देख लेते हैं। सिंपल सा एक Definition है, एक लाइन का। A warehouse is defined as an establishment for the storage or accumulation of goods. तो वेयर हाउस क्या है, ये एक एस्टैब्लिशमेंट है, मतलब ये एक ऐसी जगह है जो बनाई गई है किस लिए, गुड्स के लिए, सामान को एक जगह पे इकट्ठा स्टोर करके रखने के लिए, उसे अक्यूमुलेट करके रखने के लिए। तो वेयर हाउस क्या है, जहाँ पे सामान जो है फैक्ट्री से बनकर आता है, वहाँ पे हम एक जगह पे इकट्ठा वो सारे सामान को स्टोर करके इकट्ठा करके रखते हैं। ऑलराइट, Functions of warehouses, तो वेयर हाउस जो है वो क्या-क्या फंक्शंस करता है, क्या-क्या काम करता है वो देख लेते हैं। पॉइंट्स गिवन है, एक एक करके हम पॉइंट्स जो हैं वो देख लेते हैं फंक्शंस ऑफ वेयर हाउसेस के। फर्स्ट है स्टोरेज। तो वेयर हाउस क्या करता है, स्टोरेज का काम करता है, मतलब हम वहाँ पे सामान जो है वो स्टोर करके रखते हैं, जमा करके रखते हैं। ऑलराइट, तो देख लेते हैं क्या है। It is the basic function of warehousing. तो Warehousing का सबसे बेसिक, सबसे पहला फंक्शन क्या है, स्टोरेज, मतलब सामान को इकट्ठा एक जगह पे रखना। Surplus commodities which are not needed immediately can be stored in warehouse. तो बहुत सारा सामान हम बना लेते हैं एक साथ में फैक्ट्री में, तो वो सरप्लस हो जाता है, मतलब बहुत ज़्यादा रहता है जिसकी ज़रूरत तुरंत नहीं पड़ती, तो कहीं ना कहीं वो सामान को स्टोर करके रखने की ज़रूरत पड़ती है। तो हम वो सामान वेयर हाउस में क्या करके रखते हैं, स्टोर करके रख देते हैं जब तक उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। They can be supplied as and when needed by the customers. और जब कस्टमर्स को ज़रूरत पड़ती है, जब कस्टमर्स को नीड होती है सामान की, तब हम वेयर हाउस से सामान निकाल के कस्टमर्स को सप्लाई करते हैं। ऑलराइट, तो वेयर हाउस क्या करता है, स्टोरेज का काम करता है। सामान जो है जो बहुत ज़्यादा बनते हैं, हम वो सामान एक जगह पे इकट्ठा करके रखते हैं, तो वो कहाँ रखते हैं, वेयर हाउस में, जिसे हम आम भाषा में गोडाउन्स भी बोलते हैं। Alright, next is price stability. Warehouses plays an important role in the process of price stabilization. तो वेयर हाउस जो है वो बहुत ही एक अहम भूमिका निभाता है प्राइस को स्टेबलाइज करने में। जो प्राइस होता है प्रोडक्ट का वो कभी ऊपर हो जाता है, मतलब बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है प्राइस किसी भी सामान का, तो वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ ना हो जाए, एक स्टेबल प्राइस रहे, एक फिक्स प्राइस बना रहे, बैलेंस प्राइस बना रहे, उसके अंदर वेयर हाउस जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। It is achieved by creation of time utility by warehousing. तो हम वो किस तरीके से कर सकते हैं, तो Warehousing में टाइम यूटिलिटी जो है वो क्रिएट करता है Warehousing. तो उस तरीके से हम टाइम यूटिलिटी का यूज़ करके प्राइस को स्टेबलाइज करके रखते हैं, प्राइस को बढ़ने नहीं देते, इंक्रीज नहीं होने देते कोई भी गुड्स का। In warehouses usually large stock of goods is kept. Whenever there is a shortage in the market, goods can be immediately supplied through warehouses, which helps in price stabilization to avoid rise in price due to demand and supply differences. तो वेयर हाउस में बहुत ज़्यादा सामान एक साथ में इकट्ठा स्टोर करके रखा जाता है और मार्केट में जब शॉर्टेज हो जाती है, मतलब मार्केट में दुकानों में जब सामान की कमी होती है, तो हम क्या करते हैं, वेयर हाउस से सामान निकाल के सप्लाई कर देते हैं मार्केट में, जो दुकानदार हैं उनको सप्लाई कर देते हैं। सो उससे की वजह से क्या होता है, जो प्राइस जो है वो स्टेबलाइज रहता है, उतना ही बना रहता है, प्राइस जो है वो इंक्रीज़ नहीं होता है गुड्स का। ऑलराइट, क्योंकि अगर सामान की कमी पड़ जाएगी तो लोग अगर ज़्यादा डिमांड करेंगे तो क्या होगा, दुकानदार या जो लोग हैं वो सामान का जो प्राइस है वो बढ़ा देंगे, क्योंकि वो बोलेंगे सामान अवेलेबल नहीं है। बट अगर वेयर हाउस से तुरंत निकाल के हम सामान सप्लाई कर देंगे मार्केट में और दुकानदारों को तो प्राइस जो है वो इंक्रीज़ करने का उनके पास चांस नहीं मिलेगा। ऑलराइट, तो वेयर हाउस क्या करता है, सामान जो है उसकी प्राइस को स्टेबलाइज करके रखता है, मेंटेन करके रखता है और प्राइस जितना डिमांड होता है, जितना मार्केट से डिमांड आता है उतना वो सप्लाई करते जाता है वेयर हाउस से। Alright, next is risk bearing. When the goods are stored in warehouses, they are exposed to many risks in form of theft, deterioration, fire, etc. तो वेयर हाउस क्या करता है, एक रिस्क भी रहता है। मतलब अगर हम कहीं पर सामान एक जगह पे इकट्ठा जमा करके रखते हैं तो बहुत सारे रिस्क भी होते हैं उसके अंदर। जैसे कि हो सकता है सामान चोरी हो जाए, हो सकता है आग लगने की वजह से सामान ख़राब हो जाए। पड़े पड़े कभी बहुत बार ऐसा होता है कि सामान एक जगह पे बहुत टाइम तक रखा जाता है तो वो ख़राब हो जाने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो ये सारे रिस्क होते हैं वेयर हाउसेस में। Warehouses are constructed in such a way that they minimize this risk. तो वेयर हाउस जो है उसका कंस्ट्रक्शन उसे बनाया इस तरीके से जाता है कि सामान वहाँ अच्छी तरीके से रखा जाए और ये जो रिस्क है चोरी का, ख़राब होने का, आग लगने का, इसे हम कम कर सकें। इस तरीके से वेयर हाउस का कंस्ट्रक्शन किया जाता है। A warehouse keeper has to take the respon-, reasonable care of the goods and safeguard them against various risk. तो जो वेयर हाउस कीपर होता है, that is हम कोई सिक्योरिटी गार्ड जो है वो अपॉइंट कर देते हैं वेयर हाउस के यहाँ पे गोडाउन्स के पास जो होते हैं सिक्योरिटी गार्ड्स होते हैं जो ध्यान रखते हैं कि जो सामान है वो सुरक्षित रहे, चोरी ना हो, अगर कोई भी रिस्क है, आग लगे तो उसे हेल्प करे, उसे प्रोटेक्ट करने का काम वेयर हाउस कीपर का होता है। For any loss or damage sustained by goods, warehouse keeper shall be liable to the owner of the goods. और अगर कोई सामान का नुकसान होता है, लॉस हो गया, कोई डैमेज हो गया, तो जो वेयर हाउस कीपर है, मतलब जो सिक्योरिटी गार्ड है, उसकी जिम्मेदारी है जो गुड्स का मालिक है, जो ओनर है, उन्हें जवाब देने की। Alright, next is financing. तो फाइनेंसिंग क्या है? Loans can be raised from the warehouse keeper और from financial institution against the goods store by the owner. तो जो सामान हमने रखा हुआ है एक जगह पे इकट्ठा वेयर हाउस में, उसके अगेंस्ट हम क्या कर सकते हैं, लोन ले सकते हैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से या वेयर हाउस कीपर से। Goods act as security for the warehouse keeper और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। तो गुड्स जो है, जो हमारा सामान है, वो क्या करता है, वो एक सिक्योरिटी का काम करता है। मतलब अगर हमें लोन चाहिए कहीं से तो क-, कुछ ना कुछ हमें रखना पड़ता है मॉर्गेज करके। जैसे अगर हम जाते हैं बैंक में लोन लेने तो सोना, अपने प्रॉपर्टी के कोई पेपर्स रखते हैं ना एज अ सिक्योरिटी। तो यहाँ पे जो गुड्स हैं, जो सामान है, वो भी एज अ सिक्योरिटी काम करता है अगर हमें लोन चाहिए तो वेयर हाउस कीपर के लिए और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के लिए।
In this manner warehousing act as a source of finance for the businessman for meeting business operations. तो इस तरीके से वेयर हाउस जो है वो क्या करता है, ये एक सोर्स ऑफ फाइनेंस है बिजनेसमैन के लिए। मतलब जो बिजनेसमैन है वो अपना जो सामान है उसके अगेंस्ट में लोन लेके अपना बिजनेस का जो बाकी का काम है वो भी कर सकते हैं। Alright, next is grading and packing. तो ग्रेडिंग एंड पैकिंग क्या है? Warehouses nowadays provide the facility of packing, processing and grading of goods. तो वेयर हाउस जो है वो आजकल बहुत सारी अलग-अलग फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करता है। जैसे सामान जो है बहुत सारा रखा जो होता है उसे पैक करने का काम करता है, उसे प्रोसेसिंग का काम करता है उसके ऊपर, और ग्रेडिंग अलग-अलग ग्रेड के हिसाब से गुड्स जो है उसे डिफ्रेंशिएट करके रखता है। जिसकी क्वालिटी अच्छी है वो अलग अलग इसमें रखेगा पैकेज में, जिसकी क्वालिटी डिफरेंट है, हो सकता है प्राइस अलग हो, साइज़ और शेप अलग हो, तो इस हिसाब से प्रोडक्ट जो है उसे अलग-अलग करके हम डिफ्रेंशिएट करके रखते हैं। तो ये सारा काम भी वेयर हाउस में किया जाता है। Goods can be packed in convenient size as per the instructions of the owner. तो जो सामान है उसे हम अच्छी तरीके से पैक करते हैं वेयर हाउस में, जैसे ओनर ने इंस्ट्रक्ट किया है। मतलब जो सामान जिसका है, जो मालिक है, वो जिस तरीके से बताता है उस तरीके से सामान जो है वो पैक भी किया जाता है वेयर हाउस में। Alright, next is transportation. Warehouses can provide transportation facilities to bulk depositors. तो वेयर हाउस जो है वो ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी भी प्रोवाइड करते हैं बल्क डिपॉजिटर को। हो सकता है जिसका बहुत ज़्यादा सामान रखा जाता है वेयर हाउस में, तो जिसका वेयर हाउस है वो क्या करता है, अपने, अपना खुद का गाड़ी ले जाता है और वहाँ से सामान कलेक्ट करके फैक्ट्री से अपने वो गोडाउन में या वेयर हाउस में स्टोर करके रखता है। तो वो क्या कर रहा है, ट्रांसपोर्टेशन का एक फैसिलिटी प्रोवाइड करता है। It collects goods from the place of production and also sends goods to the place of delivery on the request of the owner. तो वेयर हाउस जो क्या करता है, वो गुड्स जो है, जो सामान है वो कलेक्ट करता है प्रोडक्शन से। मतलब जहाँ पे गुड्स प्रोड्यूस हो रहा है मे बी फैक्ट्री में, वहाँ से सामान लेके आता है और वेयर हाउस में रखता है, और जहाँ पे चाहिए वहाँ पे डिलीवरी भी करता है, मे बी किसी दुकान में या फिर जहाँ पे ओनर ने बोला है वहाँ जाके डिलीवरी भी करके आता है अपनी खुद की गाड़ी यूज़ करके। Alright, that is warehouse क्या करता है, ट्रांसपोर्टेशन का काम भी करता है। Next is time and place utility. तो ये क्या है, warehouses create time utility by preserving the goods till they are demand. तो वेयर हाउस जो क्या करता है वो टाइम यूटिलिटी क्रिएट करता है। दैट इज़ जब तक डिमांड नहीं है सामान की, जब तक लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ती तब तक वो सारा सामान वेयर हाउस में स्टोर करके प्रिजर्व करके रखा जाता है सुरक्षित। मतलब वो क्या कर रहा है, टाइम यूटिलिटी दे रहा है, टाइम यूटिलिटी क्रिएट कर रहा है।
It also create place utility by providing the goods at the place where they are required. और वेयर हाउस क्या करता है, प्लेस यूटिलिटी भी क्रिएट करता है, मतलब जहाँ ज़रूरत पड़ती है सामान की वहाँ पर वो सामान पहुँचाया जाता है वेयर हाउस से। तो वेयर हाउस दो चीज़ें क्रिएट करता है, एक टाइम यूटिलिटी, दूसरा है प्लेस यूटिलिटी। टाइम यूटिलिटी मतलब जब तक ज़रूरत ना पड़े तब तक वो सामान स्टोर करके वेयर हाउस में रखा जाता है और जहाँ ज़रूरत पड़ती है वहाँ पर सामान पहुँचाया जाता है। तो टाइम और प्लेस यूटिलिटी क्रिएट करता है वेयर हाउस। नेक्स्ट क्या है, processing. Certain commodities are not consume in form they are produce. तो बहुत सारे ऐसी कमोडिटीज़ होती हैं, गुड्स होती हैं जो जिस तरीके से प्रोड्यूस की, की जाती हैं, मतलब फैक्ट्री में जिस तरीके से बनाई जाती हैं उस तरीके से हम उसे कंज्यूम नहीं करते, दैट इज़ उस तरीके से हम उसे खाते नहीं हैं, यूज़ नहीं करते हैं, उसको कुछ ना कुछ प्रोसेसिंग की ज़रूरत पड़ती है। तो processing is required to make them consumable. तो प्रोसेसिंग बहुत ज़रूरी है कुछ सामानों को कंज्यूम करने के लायक बनने के लिए। एग्जाम्पल दिया है पैडी इज़ पॉलिश्ड। तो पैडी मतलब चावल, बहुत सारे ऐसे चावल होते हैं जिसको पॉलिश करने की ज़रूरत पड़ती है। तो चावल को पॉलिश करने का काम भी गोडाउन्स में किया जाता है, वेयर हाउस में किया जाता है। फ्रूट्स आर राइपन, जो फ्रूट्स होते हैं उसे हम पकाते हैं, फलों को पकाया जाता है वेयर हाउस में। तो ये सारे काम किए जाते हैं वेयर हाउस में। तो ये क्या है, प्रोसेसिंग का काम है। हम सामान को पहले प्रोसेस कर रहे हैं, उसके बाद जहाँ पे चाहिए वहाँ पे सामान क्या करेंगे, डिलीवर करेंगे, भेजेंगे। Sometimes warehouses undertake such activities on behalf of the owners. तो ये सारी एक्टिविटीज़ है जो प्रोसेसिंग का काम है, ये भी वेयर हाउस जो है वो करता है ऑन बिहाफ ऑफ ओनर्स, मतलब जो मालिक होते हैं सामान के वो बोलते हैं, तो वेयर हाउस जो है, वेयर हाउस कीपर्स जो हैं ये सारा काम भी करते हैं on behalf of the owners. All right, so इस वीडियो में हमने पूरा का पूरा जो Warehousing था और फंक्शंस ऑफ Warehousing जो है वो टॉपिक कवर कर लिया। आई होप आपको ये पूरा जो टॉपिक था Warehousing का meaning, definition and functions of warehousing ये अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। नेक्स्ट जो है टाइप्स ऑफ Warehousing वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। So thank you for your time.